आप हैं bihar samvaddata के साथ और मैं हूँ मनोज चतुर्वेदी। आज एक नियोजित शिक्षक हैं, उनकी बात सुन रहा था। जरा सा पहले सुनवा दे उनको, दिखा दे कि पहले वो कह क्या रहे हैं।
साथियों, कल बिहार विद्यालय विशेष शिक्षक नियमावली 2023 लागू हो गई है, कैबिनेट की मोहर लग गई है, गजट में मैं उसकी वास्तविक रूपरेखा आपको बताना चाह रहा हूं, क्योंकि उस पर बहुत सारे क्रियाएं प्रतिक्रियाएं आ रही है। एक लाइन में हम अगर कहना चाहें तो हम सुप्रीम कोर्ट से उसकी तुलना कर सकते हैं। जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हमारी चल रही थी समान कम समान वेतन की, तो बहुत सारे साथी होली मना लेते थे कि होली मनाइए क्योंकि आज जज साहब मुस्कुराए हैं। कुछ साथी कहते थे दिवाली मनाइए क्योंकि जज साहब सरकारी वकील को फटकारे हैं। अंततः क्या हुई, हमारी हार हो गई। आज वही स्थिति इस नियमावली के साथ है। यह नियमावली जो हमें राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए बनाया गया है, इसके मैं कुछ बिंदुओं को बताना चाहता हूं। सबसे पहले इस नियमावली के कंडिका तीन में देखिए, जिसमें स्पष्ट रूप से जो संवर्ग निर्धारण किया गया है, संवर्ग का गठन है, उसमें स्पष्ट है कि स्थानीय निकाय के विभिन्न स्तरों, पंचायती राज, नगर निकाय द्वारा नियुक्त सभी शिक्षकों को नियम चार के तहत सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण करना आवश्यक होगा तथा सक्षमता परीक्षा में उत्तीर्ण होने एवं ऐसी सक्षमता परीक्षा के उपरांत आवंटित विद्यालय में योगदान के पश्चात वे विशिष्ट शिक्षक कहलाएंगे।
सुन लिया आपने। उनका कहना था कि जब भी सुप्रीम कोर्ट से जब भी कोई आता था कि वकील को, सरकारी वकील को सुप्रीम कोर्ट के जज ने झाड़ लगा दी, नियोजित शिक्षक अबीर खेलने लगते थे। एक चिट्ठी निकली विधानसभा से, शिक्षा विभाग से, नियोजित शिक्षक मिठाइयां खाने लगते थे। और इस बार भी यही हुआ। जैसे ही घोषणा हुई मंत्रिमंडल की बैठक में कि नियोजित शिक्षकों को जो है वो राज्यकर्मी का दर्जा दिया जाएगा, भीतर की कंडिकाएं और नियम कानून कोई नहीं पढ़ा। तमाम जो बड़े नेता हैं वो झूम झूम कर मिठाई खाने लगे, होली खेलने लगे। इसी पर उस शिक्षक ने कटाक्ष किया है, जरा कंडिकाएं तो पढ़ लीजिए, फिर आपकी खुशी का ठिकाना कहाँ है, खुशी जो है गम में बदल जाएगी। और इन्हीं पर बात करने के लिए हमारे साथ हमेशा की तरह से शैलेंद्र शर्मा और शैलू जी हैं। और शैलू जी पता ही है कि एकदम सीधा सपाट बोलते हैं, नियोजित शिक्षकों के पक्ष में हमेशा से लड़ाई लड़ते रहे और आज भी लड़ रहे हैं। शिक्षकों को सीधी बात बताते हैं कि क्या फायदा है, क्या नुकसान है। शैलू जी, अब तो घोषणा हो गई, लोगों नियोजित शिक्षक मिठाई खा लिए, होली खेल लिए, नेताओं ने भी, जो अट्ठाईस संघों के नेताओं ने एकदम खुश हैं कि अब तो हो गया तमाम। तो लेकिन जो शिक्षक ने कहा है कि भैया कंडिका तो पढ़ लो जरा, भीतर में क्या है, क्या कहेंगे फिर?
सबसे पहले तो मैं सरकार को बधाई देता हूँ कि राजकर्मी का तोहफा देकर तो ये जरूर दिखा दिया कि शिक्षकों के प्रति कितना प्रेम है और शिक्षकों के प्रति कितना सरकार सजग है और संघ कितने सजग हैं। मैं नमन करता हूं अपने बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव श्री शत्रुघ्न प्रसाद सिंह जी का कि अभी भी उन्होंने बधाई देकर और फिर जो सरकार की ये घोषणा मात्र स्टाम्प लगाकर की गई है, इसके विरोध में अपने को मुखर किया है।
मैंने आप ये बड़ाई कर रहे हैं शत्रुघ्न जी की कि मतलब पहले तो डुबा दिया नियोजितों को कि बिना लड़ाई लड़े बिना परीक्षा दिए लेंगे, अब कह रहे हैं क्या बड़ा खुशी का बात है, फिर अब कह रहे हैं आंदोलन। दुमुहिया बात क्यों हो रही है सब संघ के नेताओं से?
इसलिए कि अनवरत संघर्ष की ओर अग्रसर रहे शिक्षक बिहार के, इनका संघर्ष कभी रुके नहीं, ये संघर्षशील प्राणी रहे
हम्म हम्म
और इसके वोट में सारी राजनीति सधता रहे, सारे शिक्षक जो हैं कर्तव्यशील रहे, लगनशील रहें और संघर्षों के प्रति सजग रहें, क्रांतिकारी रूप में रहें।
मतलब हमेशा शिक्षक को माने झंडा उठाते रहे हमेशा, कभी बच्चों को पढ़ाए नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल जैसे राजनीतिज्ञों ने गरीबी, बेरोजगारी और महंगाई का झंडा उठाए रखने के लिए तैयार रहते हैं, आम जनता को प्रेरित करते रहते हैं, वैसे बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ और जितने ये जो हमारे नए क्रांतिकारी नौजवान नौजवानों का
कौशल आनंद और क्या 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 एकदम जो है लोग हैं।
28 संघों का जो मुखिया है, इनकी क्रांतिकारी भूमिका रहनी चाहिए।
हाँ। हम्म
और जितने शिक्षक प्रतिनिधि सम्मानित हैं, चाहे उनका वेतन रुक जाए, पेंशन रुक जाए, फिर भी वो क्रांति दूत बने हुए हैं, क्रांति की पुकार कर रहे हैं, आह्वान कर रहे हैं,
मुख्यमंत्री से मिलने गए कि बधाई हो साहब, बधाई कि आपने नियोजितों को ये माने सरकारी कर्मचारी कर दिया।
बिल्कुल गुलदस्ता दे रहे हैं और झुक के सलाम कर रहे हैं, और शिक्षक भीतर ही भीतर अपमान का घूंट पीकर देख रहा है।
हाँ?
यह अपमान किस दिन विस्फोटक स्थिति में आएगा, यह कहना बहुत मुश्किल है। धन्य है नौजवान मेधावी होते हुए धैर्य और अनुशासन का परिचय दे रहे हैं। सरकार के खिलाफ जब इनके सम्मानित प्रतिनिधि और संघ के बत्तीस जिलों, बत्तीसों जो अध्यक्ष और सचिव हैं, परमंडलों के अध्यक्ष और सचिव हैं, और जितने अनुमंडल के अध्यक्ष और सचिव हैं, उसमें तो कई अनुशासन को तोड़ा है संघ के। यहाँ तक कि बिहार माध्यमिक शिक्षक संघ के सम्मानित अध्यक्ष जी अभी शिक्षा मंत्री, माननीय शिक्षा मंत्री के तरह ही लापतागंज में है,
सैलू जी, नियोजित शिक्षकों को पहले माध्यमिक शिक्षक संघ के महासचिव ने रोका कि बिना परीक्षा दिए ही राज्यकर्मी का दर्जा मिलेगा। आप भी उस बैठक में रहते थे, बिना शर्त दर्जा मिलेगा आपको।
बिना शर्त।
सरकार ने कही कि इंतजार कीजिए, तमाम तारीख पे तारीखें तय होती गई। उसके बाद जब पहला बीपीएससी ने शिक्षकों के लिए एग्जाम लिया, उसमें संघ के जो माने मेंबर हैं माध्यमिक शिक्षक संघ के, उनके अपने लोगों ने तो फॉर्म भर दिया,
राज्य के पदाधिकारी,
राज्य के जो पदाधिकारी हैं उनके अपने लोगों ने, अपने शिक्षकों ने फॉर्म भरा, बाकी शिक्षकों को अंधकार में रख दिया।
बिल्कुल।
उसके बाद ये हल्ला उड़ाया कि नियोजित शिक्षक काबिल नहीं है, इसीलिए परीक्षा नहीं दे, सरकार के तरफ से, के के पाठक की तरफ से आवाज आई। नियोजित शिक्षकों ने इस बार दिखा, पहली बार भी दिखा दिया और दूसरे में भी दिखा दिया है। एक विद्यालय patna जिले में ऐसा है जहां सत्रह के आसपास नियोजित शिक्षक हैं, महिला और पुरुष मिलके, और सत्रहों ने निकाल दिया है और कहा कि बीपीएससी निकाल के हमने दिखा दिया सरकार को, लेकिन जाएंगे नहीं। आखिर क्या कारण है बीपीएससी का दर्जा, बीपीएससी पास कर लिया, उन्होंने कहा कि नियोजित से नहीं जाएंगे, कारण क्या है ये?
शिक्षकों को उपेक्षा के भाव से देखना कि नौजवान शिक्षक पढ़ाते नहीं हैं, विद्यालय जाते नहीं हैं और जो शिक्षण व्यवस्था है चरमरा गई है, इसमें मुख्य रूप से नौजवान शिक्षकों की देन है। आखिर इनकी नियुक्ति कैसे हुई? शिक्षक इकाइयों को समाप्त करके। एक इकाई समाप्त हुआ, पांच नियोजित शिक्षक उस पर बहाल हुए और इसी का हश्र हुआ कि प्रत्येक विद्यालय में शिक्षकों की संख्या बहुत अधिक हो गई, बहुत नगण्य हो गई और शिक्षक जो है नियोजित बढ़ते गए, लेकिन एकाएक इनमें परिवर्तन आया। आखिर शैक्षणिक स्थिति और शिक्षकों की स्थिति इस हद तक पहुंच गई कि वेतन के लाले पड़ने लगे, वेतन मान नहीं मिला। शिक्षक संघों ने मुगालते में इनको रखा। माननीय सर्वोच्च न्यायालय तक इनके पैसों से वसूल कर और न्याय की गुहार लगाई, सड़कों से लेकर लोकसभा तक, लेकिन कुछ नहीं मिला। लेकिन मेधावी तो थे और परचम लहराया। टीआरई वन में, टीआर टू में भी परचम लहराया, इतने कट अप मार्क्स के बाद भी।
बिल्कुल बिल्कुल।
और यह विश्वसनीयता उनमें है। और जो स्थिति सरकार बना रखी है और सरकार के जो कुछ पदाधिकारी हैं, माननीय के के पाठक जी का मैं सब तरह से प्रशंसक हूं, लेकिन कुछ मामलों में उनके किए गए कार्यों का मैं विरोध करता हूं।
काउंसलिंग हो रही है टीयर टू के शिक्षकों की, उसमें कहीं वहाँ इतनी अव्यवस्था फैली हुई है कि कल बेगूसराय में करीब करीब पंद्रह शिक्षक जो हैं बेहोश हो गए और के के पाठक भी निरीक्षण कर रहे हैं इन सब चीज़ों का, डाइट सेंटर पहुंच रहे हैं, कह रहे हैं कि ट्रेनिंग कीजिए, गांव में ही आपको जाना है। सबसे बड़ी बात है कि जो नियोजित शिक्षकों की चर्चा bihar samvaddata ने हमेशा से की है और एक बुलंद आवाज, एक प्रखर आवाज जब से आंदोलन शुरू हुआ नियोजितों का, हमने हर लड़ाई में उनका साथ दिया, हर लड़ाई को बिहार की जनता के सामने रखा। अब जब बीपीएससी शैल जी, शैलू जी निकाल लिए हैं, क्यों नहीं जाना चाहते हैं? कह रहे नहीं जाएंगे साहब।
ये जो राजकर्मी का जो दर्जा दिया गया,
तो खिलौना पकड़ाया गया, झुंझुना मत कहिए अब उसको, ये खिलौना कहिए आप।
हाँ हाँ, आश्वासन खिलौना दिया गया है और मुहर खिलौना।
हाँ,
इसमें पहली गलती हुई कि जिस विद्यालय में रिक्ति है उस विद्यालय में उनको तरजीह देना था, लेकिन जिन जिलों की प्राथमिकता आवेदन में उल्लेख किया था उन लोगों ने, उससे इतर patna, जहानाबाद, गया का दिया, वैशाली का दिया, तो उनको जमुई कर दिया गया और जमुई से भी सुदूर देहात में <coughs> शिवहर कर दिया गया, सुदूर देहात में। ऐसी क्या परिस्थिति आई? और patna के इर्द गिर्द, शहरों के इर्द गिर्द जिला शिक्षा पदाधिकारियों के अवैध उगाही से जहां यूनिट नहीं है वहां पर बहाली की गई है, नियुक्ति की गई है, पदस्थापन, पदस्थापन किया गया है। इसकी जांच होनी चाहिए। और मैं माध्यमिक शिक्षक संघ के माननीय महासचिव महोदय से निवेदन करना चाहता हूं कि शिक्षकों को जो टी आर वन में बीपीएससी में अपीयर होने के लिए नहीं आपने किया, इस भूल को स्वीकारें। टी आर टू टू में आप चुप क्यों रह गए? और इनके नियुक्ति और पदस्थापन की प्रक्रिया में जो जिला शिक्षा पदाधिकारियों के द्वारा जो खेल किया गया है, इसके बारे में आप आवाज उठाएँ, इसकी जाँच कराएँ। और कल भी सचिवालय में बहुत सारी शिक्षिकाएँ दस बजे रात तक थी, बीआरसी में क्यों नहीं योगदान किए? क्यों आप डीओ ऑफिस में गए? क्यों स्कूल में योगदान कर लिए? क्या परिस्थितियाँ हैं?
मैंने एक तरह से प्रताड़ित किया जा रहा है।
शिक्षकों को जलालत की जिंदगी जीने को मजबूर किया जा रहा है। आपने फिर सरकार के इसमें किस आधार पर आपने समर्थन किया? समर्थन करने का क्या मूल्य है, औचित्य क्या है, इसको समझाएँ आप। बाद में इसकी निंदा क्यों की आपने? आंदोलन का आह्वान कीजिए इस फिरंगी नीतियों के खिलाफ, या आप इस फिरंगी नीतियों के साथ हो जाइए। मैं संघ का विरोधी नहीं हूँ, आपके कार्यकलाप और आपकी नीतियों का मैं विरोध करता हूँ। कल तक आप चुप थे, मुझे राजकर्मी का दर्जा मिल जाएगा बिना शर्त। शिक्षक भी आशान्वित थे कि हमें न्याय मिलेगा।
अब नशा उतर गया, अब नशा उतर गया कंडिकाओं को देख के।
संघ आगे है, संघ आगे नहीं है, संघ का पदस्थापित व्यक्ति आगे है और उसके देखरेख में यह काले कारनामे सरकार के द्वारा और सरकार के शिक्षा विभाग के पदाधिकारियों के द्वारा हुआ है। कभी माफ नहीं करेगा आपको, नेतृत्व को। और ये जो छोटे छोटे छुटभैये जो कुकुरमुत्ते के तरह उगाए थे, ये नौजवान क्रांतिकारी, नौजवान क्रांतिकारी शिक्षक जिन्हें राजनीतिक, राजनीतिज्ञ बनने का और राजनीति करने का जो शौक और हवा चढ़ा है, ये लोग दिग्भ्रमित किया है। कभी शिक्षा और शिक्षक और समाज माफ नहीं करेगा जो अपने संघर्ष के लिए जाना जाता था और संघर्ष के बल पर उपलब्धियों को प्राप्त किया था, सारी सुविधाओं को प्राप्त किया था। आज प्रत्येक विद्यालय में पांच छह तरह के शिक्षक हैं और आप अब अति विशिष्ट, विशिष्ट विद्यालय अध्यापक, नियमित, नियोजित
सब कुछ तो उन्हीं का किया हुआ है, पूरी नियमावली तो शत्रुघ्न प्रसाद सिंह ही बना के देते थे।
और सारी स्थितियाँ को आपने, आप पर आरोप लग रहे हैं, मैं आरोप नहीं लगा रहा हूँ, आरोप सारे लोग लगा रहे हैं कि इसके मूल में महागठबंधन में सम्मिलित भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के सिद्धांतधारी लोग और महागठबंधन में जितने भी शिक्षक प्रतिनिधि हैं उन पर उंगली उठ रही है।
और मैं कहता हूं शिक्षकों से और नौजवान शिक्षकों से, और जो नवरत्न बने हुए हैं, जो सलाह देते हैं संघ के नेतृत्व को, उनको भी मैं चेतावनी देता हूं कि इस तरह के हरकतों से बाज आएं। शिक्षक समाज कभी भी आपको माफ नहीं करेगा।
शिक्षक समाज कभी भी आपको माफ नहीं करेगा। पहले तो आपने टीआर वन में जो बी बीपीएससी की परीक्षा हो रही थी उसमें आपने नियोजित शिक्षकों को फॉर्म नहीं भरने दिया, कहा कि बिना शर्त मिलेगी। और आज वास्तव में सच्चाई आ गई है कि जो कंडिकाओं में जो नियम है, नियोजित शिक्षक को एक तरीके से खिलौना दे दिया गया। झुंझुना आप मत कहिए, झुंझुना से जरा सा ऊपर खिलौना दिया गया है कि लीजिए तीन बार परीक्षा दे के आइए, तीन जगह, तीन जिलों का चॉइस भरिए।
बर-,
लेकिन सबसे बड़ी बात जो हुई है कि जो शिक्षक संघ के नेता जिन्होंने खेल खेला है शिक्षकों के साथ, वास्तव में शिक्षक और समाज कभी माफ नहीं करेगा।
वर्तमान में जो शिक्षकों का बिहार राज्य विशिष्ट अध्यापक नियमावली 2023 जो एक काला अध्याय होगा, और इस नियमावली के तहत जितने भी शर्तें हैं, जितने भी कंडिकाएं हैं, सब काली सूची के लायक है। इसका बहिष्कार करना चाहिए और इसको खुलेआम सड़कों पर इस नियमावली को होली नहीं बल्कि होलिका दहन करने की आवश्यकता है।
इतना ही
शर्मसार कर दिया, लहू लुहान कर दिया इस नियमावली ने शिक्षकों के चरित्र को, मूल्य को और इसकी अस्मिता को।
आज के लिए बस इतना ही। और सैलू जी ने आज फिर से चेतावनी दे दी माध्यमिक शिक्षक संघ के अध्यक्ष को कि समाज आपको छोड़ेगा नहीं जो करतूत आप कम्युनिस्ट पार्टी के नेताओं के साथ मिलकर किए हैं। इसे हम वक्त पर छोड़ देते हैं कि शिक्षक अब कितना जो है सजग होते हैं और इन नेताओं से अलग हटके जो उनको समाज का दायित्व मिला है बच्चों को शिक्षित करना, शायद अब अपनी मूल भावना को सोचते हुए बिहार को एक नया भविष्य ये शिक्षक निश्चित तौर पर देंगे। आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमस्कार।